Hello Everyone, Welcome to my YouTube Channel और आज की वीडियो में आपको बताऊंगा LED के बारे में So without any further ado, let's get started तो प्रेंट सबसे पहले बात करते हैं LED की फुल फॉर्म के बारे में LED की फुल फॉर्म होती है Light Emitting Diode यानि के ये डायोड की एक ऐसी टाइप होती है जो के Light Emitting करती है इसलिए हम इसे कहते है Light Emitting Diode और शॉर्ट फॉर्म में हम इसे कहते है LED LED के दो टर्मिनल्स होते हैं एक डर्मिनल को हम कहते है Positive और दूसरे टर्मिनल को हम कहते है Negative LED हमेशा DC करेंट के उपर आपरेट होती है और डिफरेंट वोल्टीजिस के अकॉर्डिंग अवेलेबल होती है 3 वोल्ट की 6 वोल्ट की 9 वोल्ट की 12 वोल्ट की यानि के डिफरेंट वोल्टीजिस के अकॉर्डिंग LED अवेलेबल होती है और LED different colors में available होती है suppose मेरे पास एक 4 वोल्ट की LED है और मेरे पास एक 4 वोल्ट की बैटरी है अब अगर मैं LED के positive वाले टर्मिनल को बैटरी के positive के साथ और LED के negative वाले टर्मिनल को बैटरी के negative टर्मिनल के साथ attach करूंगा तो ही मेरी LED glow करेगी अगर मैं उल्टे connections करूंगा तो ये LED glow नहीं करेगी तो कोई भी electronics का component हो जो के DC current के उपर operate होता हो तो उसके अंदर आपको polarity का खास ख्याल रखना होता है positive टर्मिनल को positive के साथ attach करना होता है और negative वाले टर्मिनल को negative वाले टर्मिनल के साथ attach करना होता है तो फ्रेंड़ आप बात करते हैं LED की types के बारे में LED की बहुत सी types होती है काम साब का एक ही होता है लेकिन शकले एक दूसरे से different होती है कुछ LED ऐसे भी होती है जिनकी 3 पिने होती है कुछ 4 पिनों वाली LEDs भी होती है इसके लावा 7 segment display भी LED की ही एक type है जिसको आने वाली वीडियो में आपको complete detail के साथ बताऊंगा के 7 segment display क्या होती है इसको कहां पर यूज करते है LEDs की बहुत सी types होती है जिनको हम electronics के अंदर different जगा पर different circuit में different type of LED को यूज करते है तो अब बात करते हैं LED के uses के बारे में LED को हम different electronics devices के अंदर as a power indicator भी use करते है इसके लावा हम LED bulbs के अंदर LED को use करते है LED bulb के अंदर basically एक circuit लगावा होता है जो के AC current को DC current के अंदर convert कर देता है और DC current के ओपर हमारी LED आन हो जाती है इसके लावा 7 segment display LEDs को हम use करते हैं microwave के पैनल्स के अंदर और बहुत सारी ऐसी जगें जहां पर अगर हमने कोई numbering शो करवानी है तो वहाँ पर हम 7 segment display को use करते हैं जो के LED की ही एक type होती है I hope के आपको complete detail के साथ समझ आ गई होगी के LED क्या होती है और LED को हम electronics में कहां कहां पर use करते हैं अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ दिये के notification बेल आइकन को भी प्रेस करें ताके मेरी तमाम न्यू आने वाली वीडियो का notification आपको मिल जाया करें Thanks for watch this video करें